अरे वाय यार देखो बिचारा बिग बोर्स तो मारा गया और आज से ये एरेना हॉल मेरा है और अभी मैं काफी पावर्फुल हो चुका हूँ लेकिन मुझे अपनी पावर्स को और भी ज़्यादा बढ़ाना है अरे मैं तो भूली गया आज लोस सेंटोस से मेरा एक बहुत ही पावर्फुल दोस्ताने वाला है जो कि मुझे और पावर्फुल बना देगा मुझे जल्दी से उसके पास जाना होगा अरे यार आखिर ये एविल रोपिरो का बच्चा आखिर गया तो गया कहा अरे रोपिरो भाई अभी मैं और ज़्यादा दूर नहीं बाग सकता मेरे तो दोनों पेर दुखने लगे हैं मैं नहीं चलूँगा अरे हाई यार छोटू पेर तो मेरे भी दुख रहे हैं लेकिन उसीविल रोपिरो के बच्चे को तो ढूनना ही पड़ेगा अरे पूरा वाई स्टाउन तो चान मारा पता नहीं कौन से कोने में चुपके बैठा है अरे ये बात तो सही है अगर एक वार उसकी जगे का पता लग जाए तो मैं उसको नहीं छोड़ूँगा अरे वायर उल्टा उड़ने में तो काफी ज़्यादा मज़ा आता है लेकिन ये क्या भी मैं किस से टकरा गया अरे रोपिरो छोटू ट्रांसफोर्मर तुम दोनों यहां पर क्या कर रहे हो अरे यार सुपर हीरो हम लोग तो सीविल रोपिरो को ढूंड रहे हैं लेकिन पता नहीं वो कहां पर छुपकर बैटा है अरे रोपिरो जहां तक मुझे पता है वो एरे ना होल के अंदर बिग बोस को मारने के लिए गया है अरे नहीं आर ऐसा नहीं हो सकता अगर उसने बिग बोस को मार डाला तो वो वाइस टाउन का सबसे पावरफुल आद्मी बन जाएगा अरे चलो सुपर हिरो तुम मेरे साथ चलो हम दोनों मिलकर उसको रोक लेंगी अरे नहीं रोपीरो मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता दरसल मुझे गॉड हल्क ने अरजेंट में बुलाया है और अभी मुझे फटाफट से गॉड हल्क के पास में जाना ही पड़ेगा अरे चोटू सुपर हीरो तो गोड हल के पास गया अभी हम दोनों को ही चल के उससे रोकना पड़ेगा अरे आ रोपीरो भाई बिल्कुल सही का रुको अभी आता हूँ और ये देखो या रभी तो हम लोग एरेना होल के एक्जिट गेट के बाहर पहुँच गए और वो इविल रोपीरो का बच्चा यही से बाहर निकलेगा तो अभी एक काम करो हम दोनों यहाँ पर छुप जाते हैं और जैसे ही वो यहाँ से बाहर निकलेगा हम दोनों मिलके उसको दबोच लेंगे अबी तो रोपीरो भाई तो चुप गए मेरे को भी जल्दी से छुप जाना चाहिये अरे वा एक काम करता हूँ इस वाले कोने की अंदर जाके चुप जाता हूँ यहाँ पर तो वो मेरे को नहीं देख पाएगा अरे नहीं या रभी तो रात होने वाली है मुझे सुबह होने से पहले वहाँ पर पहुचना पड़ेगा अरे ये देखो यर ये तो बाहर निकल गया अभी मेरे को जल्दी जल्दी से इसके पीछे चलना पड़ेगा और इसे पकड़ना पड़ेगा अरे देखो रोपीरो भाई तो इविल रोपीरो के पिछे बाग रहे हैं मेरे को भी उनका पिछा करना पड़ेगा अरे ये देखो मेरा जेट पैक तो यहाँ पर खड़ा है तो अभी मैं इसको लेके यहाँ से चलता हूँ अरे लेकिन ये क्या मैं तो नीचे गिर गया मुझे लगता है मेरे फ्लाइंग सूट में कुछ कराबी हो गई देखो दूबरा से टकर लगी ओ नो वो इविल रोपीरो तो काफी आगे निकल गया होगा मुझे उसका पीछा करना पड़ेगा अरे ये क्या रोपीरो भाई तो उड़के चले गए लेकिन मैं अवा में कैसे उड़ूँगा अरे मुझे कैसे भी करके रोपीरो को ये सब बताना पड़ेगा अरे छोटू ट्रांसफोर्मर रोपीरो कहा पर है अरे सुपर हीरो रोपीरो बाई तो इविल रोपीरो के पीछा करते हुए आसमान में उड़ते हुए गए अरे नहीं यार वो इविल रोपीरो के पीछे गया है मुझे कैसे भी करके उसे रोकना पड़ेगा अरे देखो यार अभी तो सुबह होने वाली है मुझे जल्दी से अपने दोस्त के पास पहुँचना पड़ेगा अरे वो देखो यार इविल रोप हीरो तो काफी आगे जा रहा है अरे रुक जो रोप हीरो मैं तुमको आगे नहीं जाने दूगा तुम उस इविल रोप हीरो के पीछे मच जाओ अरे सूपर हीरो मेरे रास्ते से हट जाओ वरना वो बचकर निकल जाएगा अरे रो फिरो गोल धलक ने कहा है कि भूल कर भी इविल रो फिरो के पास में मत जाना करना वो तुम्हें जान से भी मार सकता है और तुम्हें गोल धलक ने अभी कह भी अपनी गुफा में बुलाया है अगर ऐसी बात है तो मैं अभी गोडल के पास में जाता हूँ अभी मुझे वो ही बताएगा कि आखिर मामला क्या है अरे देखो मैं तो उस लोकेशन पे पहुँच गया जहां पर मेरा दोस आने वाला है मुझे लगता है मेरा दोस आज नहीं आएगा अरे ये देखो अभी तो मैं आ गया मैं हूँ रे ढलक और मैं तुम्हारा बहुत अच्छा दोस थूँ अरे हाँ मुझे बहुत अच्छे से आ दे हम दोनों बच्पन में एक साथ किर्केट खेला करते थे अरे तो मेरे दोस टीवी रो फिरो अभी मुझे जल्दी से बताओ कि तुमने मुझे यहाँ पर क्यों भुलाया है अरे मैंने सुना है तुम बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गये हो और तुमारे पास बहुत सी पावर्स है तो मुझे भी तुम्हारे पास से कुछ पावर्स चाहिए अरे मैं तुमको पावर्स जरूर दूँगा लेकिन उसके बदले में तुम्हें मेरा एक मिशन करना पड़ेगा और ये क्या भी तो मेरे हाथ में एक gravity gun है अरे मैं समझ गया मुझे इस gravity gun की मदद से इस van से इस helicopter को blast करना है अरे तो चलो अभी आज के धमा के start करते हैं तो ये देखो पहला blast तो मैंने कर दिया और अभी मुझे कुछ ऐसे ही 5 blast करने हैं अगर मैं ऐसा कर देता हूँ तो मेरा mission complete हो जाएगा और ये देखो दूसरा भी complete हुआ अभी बारी है तीसरे short की अरे लेकिन अब की बार helicopter side में है तो मुझे उससे blast करने के लिए side में जाना पड़ेगा और अभी मैं आया final location पर और ये तीसरे blast भी complete अभी बढ़ते हैं अपने चोथे धमा के किये और और ये धमा का काफी शानदार होगा तो चलो अभी चोथा निशाना लगाते हैं और ये चोथा निशाना भी complete हुआ और अभी मेरे को एक last and final short मानना है अगर मैं इसको मार देता हूँ तो mission complete अरे वाई ये देखो मैंने तो short मार दिया और मेरा mission complete हुआ अरे तो मेरे दोस्त मैंने तुम्हारा mission complete कर दिया अभी जल्दी से मुझे इनाम दो अरे वाई बहुत अच्छे मेरे दोस्त जिस mission को कोई भी नहीं कर पाया उसे तुमने चुटकियों में कर दिया ये रहा तुमारा इनाम वाई यार मेरा नाम है हवा हवाई और तुमने हम को यहां पर काई को बुलाई अरे मेरे दोस्त तुम ये मेरे साथ क्या मजा कर रहे हो इस जोकर को कौन से सरक्स से उठा कर लाए हो अरे मेरे दोस्त ये कोई जोकर नहीं बल्कि ये तो एक फाइटर जेट रोबोट है और इसके पास इतनी पावर्स है कि कोई तुम्हारा पाल भी बाका नहीं कर पाएगा अरे वायर तब तो इसको ट्राइ करना बनता है अभी मैं इसके अंदर जाता हूँ ओहो ये तो अंदर से भी काफी ज़्यादा शांदार है तो चलो अभी इसे उड़ा कर देखते हैं वाव यार अगर मेरे को एक जेट में कनवर्ट करना चाते हो तो किसी सीदी जगे पर चलो अरे मेरे हिसाब से ये जगे काफी अच्छी है तो ये देखो अभी तो मैं जेट बन गया वाव यार हवा हवाई उड़ने के लिए तियार है तो चलो अभी उड़ते हैं अरे हाँ अभी तो इविल रो फिरो भी तियार है तो चलो अभी हम भी उड़ते हैं अभी फाइनल यार अभी मैं लाइट हाउस पर तो पहुंच गया लेकिन अभी मेरे को जल्दी से गोड़ल के अड़े पर जाना पड़ेगा अरे यार मुझे लगता है मेरे को अपनी नागिन बाइक लानी चाहिए थी वो तो बहुत सुपर फास चलती है और अभी यार मेरी बाइक को फटा फट से नीचे उतारना पड़ेगा तो ये देखो अभी तो मैं गोड़ल की गुफा के बाहर पहुंच गया अरे तो चलो भी फटा फट से अपनी बाइक को गोड़ल की गुफा के अंदर लेके चलते हैं और ये देखो भी तो मैं गोड़ल के पास में पहुंच गया हूँ तो चलो भी जल्दी से अपनी बाइक को यहाँ पर पार कर देता हूँ अरे लेकिन गोड़ल कहीं पर दिखाए नहीं दे रहा मुझे लगता है वो आराम कर रहा होगा तो चलो अभी फटा फट से अपनी बाइक से उतरता हूँ और चल कर गोड़ल को अपने पास में बुलाता हूँ I hope guys आप सभी को आज की वीडियो काफी ज़्यादा अच्छी लगी होगी और आप सभी लोग अगर इसका नेक्स्ट पार्ट देखना चाते हैं तो फटा फट से आज की इस वीडियो को लाइक कर दीजे और आप सभी को नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा तो उस पर क्लिक करके बेल आइकन पे क्लिक कर दीजे हम मिलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ